इस इलाके का एक ही टाइगर है, जब वो आता है छा जाता है।
मुंबई पुलिस पासपोर्ट पे रिलीजन देखकर गोली नहीं चलाती, क्रिमिनल रिकॉर्ड देखकर ठोकती है।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस चैनल Review Bazaar में एक बार फिर से। तो दोस्तों, सुपरस्टार Akshay Kumar की film Sooryavanshi Indian box office पर अपने चौथे हफ्ते भी बेहतरीन कमाई कर रही है। तो वहीं दोस्तों, पहले हफ्ते में ही सुपरस्टार Salman Khan की फिल्म Antim ने नए नए रिकॉर्ड्स बनाना शुरू कर दिए हैं। जॉन अब्राहम की फिल्म दोस्तों सत्यमेव जयते 2 भी इंडियन बॉक्स ऑफिस पर आज अपने पांचवा दिन पूरा कर रही है। तो वहीं दोस्तों, साउथ की दो बड़ी पैन इंडिया फिल्में RRR और Pushpa के ट्रेलर और टीजर को लेकर भी अपडेट्स आ चुकी है और साथ ही साथ दोस्तों इन दोनों ही फिल्मों के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन को लेकर भी कुछ अपडेट्स निकल कर आ रही है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर आप भी सुपरस्टार Akshay Kumar, Salman Khan, जॉन अब्राहम और साउथ की फिल्मों को देखना पसंद करते हैं और इनका इंतजार बेसब्री से कर रहे हैं, तो चलिए शुरुआत करते हैं। हैंडसम हंक जॉन अब्राहम की फिल्म सत्यमेव जयते 2 के पांच दिनों के बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस के बारे में, जिसे कि इंडियन बॉक्स ऑफिस पर इसी हफ्ते रिलीज किया गया था। दोस्तों बताते चले आपको कि सत्यमेव जयते 2 एक एक्शन थ्रिलर फिल्म है, जिसके लीड में आपको जॉन अब्राहम और दिव्या खोसला कुमार नजर आने वाली है। मिलाप मिलन जावेरी के डायरेक्शन में बनने वाली दोस्तों इस फिल्म को साठ करोड़ रुपए के बजट से बनाकर तैयार किया गया है, जो कि 2018 की सुपरहिट फिल्म का सिक्वल है। बात की जाए दोस्तों इस फिल्म के बॉक्स ऑफिस की, तो दोस्तों इस फिल्म ने अपने पहले दिन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर सिर्फ तीन करोड़ साठ लाख की ही कमाई की, जबकि दोस्तों इस फिल्म से उम्मीदें कहीं ज्यादा थी। दूसरे दिन भी दोस्तों इस फिल्म के जो कलेक्शंस थे उसमें कोई ज्यादा ग्रोथ नहीं देखी गई, जबकि दोस्तों इस फिल्म के कलेक्शंस कम रहे और इस फिल्म ने कमाए दो करोड़ दस लाख रुपए। तीसरे दिन इस फिल्म ने कमाए दो करोड़ बीस लाख रुपए। वहीं दोस्तों अपने चौथे दिन इस फिल्म के कलेक्शंस में थोड़ी ग्रोथ जरूर देखी गई, लेकिन दोस्तों वो इस फिल्म के लिए कोई काम के नहीं है, क्योंकि दोस्तों इस फिल्म ने अपने चौथे दिन भी इंडियन बॉक्स ऑफिस पर कमाए मात्र दो करोड़ अस्सी लाख रुपए। इस तरह से दोस्तों ये फिल्म अपने पहले वीकेंड में इंडियन बॉक्स ऑफिस पर सिर्फ साढ़े दस करोड़ की ही कमाई कर पाई थी, जो कि दोस्तों एक तरह से काफी कम कलेक्शन है और यह फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस पर एक डिजास्टर फिल्म साबित हो चुकी है। आज अपने पांचवें दिन के बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस की बात की जाए तो दोस्तों आज ये फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस पर अपने पांचवें दिन सिर्फ नब्बे लाख से एक करोड़ की ही कमाई कर पाई है, जिससे कि इस फिल्म का ऑल इंडिया नेट पर जो टोटल कलेक्शन है वो सिर्फ साढ़े ग्यारह करोड़ का ही हुआ है और यह फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस पर एक सुपर फ्लॉप फिल्म साबित हुई है। बात की जाए दोस्तों यहाँ पर सुपरस्टार Akshay Kumar की फिल्म Sooryavanshi के अभी तक के टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस के बारे में, तो जैसा कि आप सभी जानते हैं दोस्तों कि Sooryavanshi को इंडियन बॉक्स ऑफिस पर दिवाली के एक दिन बाद यानी कि पड़वा वाले दिन रिलीज किया गया था और इस फिल्म ने इंडियन बॉक्स ऑफिस पर अपने पहले ही दिन 27 करोड़ रुपए की धमाकेदार ओपनिंग ली थी। सुपरस्टार Akshay Kumar की इस फिल्म को ऑडियंस की तरफ से काफी अच्छे रिव्यूज मिले और यही वजह रही दोस्तों कि Akshay Kumar सर की इस फिल्म ने इंडियन बॉक्स ऑफिस पर अपने पहले ही वीकेंड में लगभग अठहत्तर करोड़ रुपए कमाए। वहीं अपने पहले ही हफ्ते में 121 करोड़ की कमाई के साथ अक्षय सर के करियर की one of the biggest opener film साबित हुई।
दोस्तों बताते चले आपको कि इस फिल्म को ऑडियंस की तरफ से अपने दूसरे और तीसरे हफ्ते भी काफी पसंद किया गया, जहां से इस फिल्म ने अपने दूसरे हफ्ते कमाए छियालीस करोड़ रुपए, वहीं अपने तीसरे हफ्ते इस फिल्म ने कमाए थे उन्नीस करोड़ रुपए। इस तरह से दोस्तों ये फिल्म अपने शुरुआती तीन हफ्तों में इंडियन बॉक्स ऑफिस पर एक सौ छियासी करोड़ से ज्यादा की कमाई कर चुकी थी। वहीं वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर दो सौ अस्सी करोड़ रुपए की कमाई के साथ सुपरस्टार Akshay Kumar सर के करियर की one of the highest grosser film बन चुकी थी और केसरी और राउडी राठौर जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्मों को पीछे छोड़ चुकी थी। बात की जाए दोस्तों यहाँ पर इस फिल्म के चौथे हफ्ते के कलेक्शंस की, तो दोस्तों इस हफ्ते इस फिल्म के सामने दो बड़ी फिल्में थी, जिसमें एक थी Salman Khan की Antim और दूसरी थी जॉन की सत्यमेव जयते टू। इन दोनों ही फिल्मों से दोस्तों इस फिल्म को काफी कड़ा कंपटीशन मिला, लेकिन Akshay Kumar की फिल्म रुकने वाली नहीं थी और इस फिल्म ने दोस्तों अपने बाईसवें दिन भी इंडियन बॉक्स ऑफिस पर अस्सी लाख रुपए कमाए, तेईसवें दिन कमाए एक करोड़ पचास लाख रुपए। वहीं दोस्तों इस फिल्म के जो चौबीसवें दिन के कलेक्शंस आए हैं वो भी आउटस्टैंडिंग है और इस फिल्म ने कमाए दो करोड़ दस लाख रुपए। इस तरह से दोस्तों ये फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस पर अपने शुरुआती चौबीस दिनों में एक सौ नब्बे करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर चुकी थी और बॉक्स ऑफिस पर एक सुपर हिट फिल्म बन चुकी थी। बात की जाए दोस्तों इस फिल्म के पच्चीसवें दिन यानी कि आज के कलेक्शंस की, तो दोस्तों आज भी इस फिल्म के जो कलेक्शंस है वो इस हफ्ते रिलीज हुई फिल्मों से कहीं ज्यादा अच्छे आ रहे हैं और ये फिल्म आज अपने पच्चीसवें दिन भी इंडियन बॉक्स ऑफिस पर एक करोड़ रुपए की धमाकेदार कमाई कर रही है। उसकी वजह है दोस्तों कि आज इस फिल्म की जो स्क्रीन है उसे बढ़ा दिया गया है और सत्यमेव जयते टू और Antim की कई सारी स्क्रीन और शो वापस से Sooryavanshi को दे दिए गए हैं। यही वजह है दोस्तों कि ये फिल्म आज इंडियन बॉक्स ऑफिस पर एक सौ इक्यानवे करोड़ का आंकड़ा पार कर चुकी होगी। वहीं वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म दो सौ तिरानवे करोड़ के आंकड़े को पार कर चुकी होगी। दोस्तों बता दें आपको कि यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर तीन सौ करोड़ के आंकड़े को जल्द पार कर देगी और एक ब्लॉकबस्टर फिल्म बन चुकी होगी। अब दोस्तों यहाँ पर बात कर ली जाए पैन इंडिया में रिलीज होने वाली इंडिया की दो सबसे बड़ी फिल्मों के बॉक्स ऑफिस प्रेडिक्शन और इनकी अपडेट्स के बारे में, तो दोस्तों सबसे पहले हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं इंडियन सिनेमा के स्टाइलिश और आइकॉनिक सुपरस्टार अल्लू अर्जुन की फिल्म Pushpa के बारे में, जिसे कि इंडियन बॉक्स ऑफिस पर सत्रह दिसंबर को रिलीज किया जाना है। दोस्तों यह एक एक्शन थ्रिलर फिल्म है जो कि इंडियन बॉक्स ऑफिस पर हिंदी, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम भाषा में इसी साल रिलीज होने वाली है। यह दोस्तों इंडियन बॉक्स ऑफिस पर अपने पहले दिन कई सारे रिकॉर्ड्स बना सकती है, क्योंकि इस फिल्म में आपको सुपरस्टार अल्लू अर्जुन पहली बार इस तरह के मास एक्शन अवतार में नजर आने वाले हैं। उनका साथ दिया है इस फिल्म में रश्मिका मंदना और फहाद फाजिल जैसे शानदार एक्टर्स ने। वहीं दोस्तों ये फिल्म पैन इंडिया में रिलीज होने वाली इस साल की पहली फिल्म है। इस फिल्म के बॉक्स ऑफिस प्रेडिक्शन की बात की जाए तो दोस्तों बताते चले आपको कि इस फिल्म का एक धमाकेदार ट्रेलर आपको छह दिसंबर को देखने को मिलने वाला है। और दोस्तों जिस तरह का इस फिल्म का टीजर दिखाया गया था उससे तो यही उम्मीद है दोस्तों कि इस फिल्म का ट्रेलर भी उसी तरह का रहेगा और ऑडियंस के दिलों में जगह बना लेगा। अगर दोस्तों इस फिल्म का ट्रेलर ऑडियंस को पसंद आता है तो Pushpa अपने पहले ही दिन ऑल ओवर इंडिया से लगभग पचपन से साठ करोड़ रुपए की ओपनिंग ले सकती है। वहीं वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर यह फिल्म अपने पहले दिन लगभग सत्तर से पिचहत्तर करोड़ रुपए कमा सकती है। सुपरस्टार अल्लू अर्जुन की इस फिल्म का ऑडियंस को काफी बेसब्री से इंतजार है। यही वजह है दोस्तों कि यह फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस पर दो हज़ार इक्कीस के हाईएस्ट ग्रॉसर फिल्म बन सकती है और Akshay Kumar की फिल्म Sooryavanshi के रिकॉर्ड्स को तोड़ सकती है। बात की जाए दोस्तों यहाँ पर इंडियन सिनेमा की one of the most awaited film triple R के बारे में, जिसको लगभग साढ़े चार सौ करोड़ रुपए के बजट से बनाकर तैयार किया गया है। इंडियन सिनेमा के visionary director S S Rajamouli sir द्वारा डायरेक्ट की जा रही इस फिल्म को इंडियन बॉक्स ऑफिस पर अगले साल सात जनवरी को रिलीज किया जाना है, जो कि एक पीरियड एक्शन ड्रामा फिल्म है। इस फिल्म के लीड में आपको तेलुगु सिनेमा के यंग टाइगर जूनियर एनटीआर और मेगा पावर स्टार रामचरण नजर आने वाले हैं। वहीं दोस्तों बॉलीवुड के मास महाराजा अजय देवगन और ब्यूटी क्वीन आलिया भट्ट भी इस फिल्म में आपको नजर आने वाली है। दोस्तों बता दें चले आपको कि इस फिल्म के अभी तक जितने भी टीजर रिलीज किए गए उन्हें ऑडियंस की तरफ से काफ़ी पसंद किया गया। इस फिल्म के जो गाने रिलीज किए गए वो भी काफ़ी पसंद किए गए हैं। अब दोस्तों इस फिल्म का एक धमाकेदार ट्रेलर आपको तीन दिसंबर को देखने को मिलने वाला है। उम्मीदें हैं दोस्तों कि यह फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस पर बाहुबली टू के भी सारे रिकॉर्ड्स को तोड़ देगी और अपने पहले ही दिन लगभग एक सौ अस्सी से दो सौ करोड़ रुपए की कमाई दुनिया भर से कर सकती है। इस फिल्म को दोस्तों अगर ऑडियंस की तरफ से अच्छे रिव्यूज मिलते हैं तो ये फिल्म इंडियन सिनेमा की highest grosser of the year बन जाएगी और हो सकता है दोस्तों कि दो हज़ार करोड़ से ज़्यादा की कमाई यह फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस पर कर ले। आपको क्या लगता है दोस्तों triple R Hindi box office पर क्या कमाल कर पाएगी? हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। वहीं अगर बात की जाए दोस्तों अब यहाँ पर इंडियन बॉक्स ऑफिस पर चल रही मेगा स्टार Salman Khan की film Antim the final truth के चार दिनों के बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस के बारे में, तो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अंतिम एक एक्शन थ्रिलर फिल्म है जिसका डायरेक्शन किया है Mahesh Manjrekar सर ने। इस फिल्म के लीड में दोस्तों आपको Salman Khan और आयुष शर्मा एक बार फिर से एक साथ नजर आए हैं। वहीं दोस्तों इस फिल्म को इंडियन बॉक्स ऑफिस पर सिर्फ पैंतालीस करोड़ रुपए के बजट से बनाकर तैयार किया गया है। Salman Khan की इस फिल्म को ऑडियंस की तरफ से तो काफी अच्छे रिव्यूज मिल रहे हैं, साथ ही साथ दोस्तों क्रिटिक्स ने भी इस फिल्म को काफी अच्छी रेटिंग्स दी है। यही वजह है दोस्तों कि ये फिल्म अपने पहले दिन तो इंडियन बॉक्स ऑफिस पर पांच करोड़ दस लाख रुपए कमाने में सफल रही, लेकिन जैसे जैसे इस फिल्म को ऑडियंस की तरफ से काफी अच्छे रिव्यूज मिले वैसे वैसे दोस्तों इस फिल्म के जो कलेक्शन है उसमें काफी अच्छी ग्रोथ देखने को मिली। दोस्तों बता दें आपको कि इस फिल्म ने अपने दूसरे दिन इंडियन बॉक्स ऑफिस पर कमाए छह करोड़ दस लाख रुपए, वहीं अपने तीसरे दिन इस फिल्म ने कमाए आठ करोड़ नौ लाख रुपए, जिससे कि इस फिल्म का अपने शुरुआती तीन ही दिनों का जो इंडिया नेट कलेक्शन था वो उन्नीस करोड़ से ज्यादा का हो चुका था और जो भी हेटर्स इस फिल्म को फ्लॉप बता रहे थे उन सभी की बोलती बंद हो चुकी थी।
दोस्तों बताते चले आपको कि आज इस फिल्म का बॉक्स ऑफिस पर चौथा दिन है और आज भी इस फिल्म के जो कलेक्शंस आ रहे हैं वो बेहतरीन आ रहे हैं। यह फिल्म दोस्तों आज इंडियन बॉक्स ऑफिस पर लगभग साढ़े तीन करोड़ रुपए की कमाई कर रही है, जिससे कि इस फिल्म का ऑल इंडिया नेट पर जो कलेक्शन है वो लगभग तेईस करोड़ रुपए का हो चुका होगा। वहीं world wide box office collections की बात की जाए तो दोस्तों ये फिल्म लगभग चालीस करोड़ रुपए का आंकड़ा आज पार कर चुकी होगी और जल्द ही दोस्तों बॉक्स ऑफिस पर एक सुपरहिट फिल्म बनने वाली है। आपको दोस्तों इन सभी फिल्मों में किस फिल्म ने सबसे ज्यादा इंप्रेस किया, हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और क्या लगता है दोस्तों पैन इंडिया फिल्मों में RRR और Pushpa में कौन सी फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म बनेगी, हमें जरूर बताइएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।